हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज मैं इस हफ्ते हुए सुपर हीरो न्यूज को कवर करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीक के लेट से अपडेट के एपिसोड को, जहां सबसे पहले हम बात करने वाले हैं ब्राजील कॉमिक कॉन में हुए मार्वल पैनल की, जहां antman के लिए एक सॉर्ट ऑफ ट्रिब्यूट वीडियो दिखाया गया फैंस को, और ये शायद तक उनके तरफ से हिंट था हम सब के लिए कि antman हमें antman and wasp quantamania के अंदर kang के हाथों मारा जाएगा। और कुछ महीने पहले एक मर्च की फोटो भी सामने आई थी जहां antman का हेलमेट टूटा हुआ था और साथ ही में उसमें kang की एक तस्वीर बनी हुई थी। इसके अलावा Guardians of the Galaxy volume 3 का भी ट्रेलर रिलीज कर दिया गया, जो कि फनी के साथ साथ सैड भी था। इस ट्रेलर के अंदर हमें हाई एवोल्यूशनरी और एडम वॉरलॉक को दिखा दिया गया, जो कि इस मूवी के विलन होने वाले हैं। और जेम्स गन ने यह भी कंफर्म कर दिया था कि कुछ गार्डियंस मरने वाले हैं, जिसपे सबसे पहला नाम अभी रॉकेट का आ रहा है, क्योंकि ट्रेलर से हमें यही पता चला है, जिसको मैंने अपने ब्रेकडाउन वाले वीडियो के अंदर भी बताया है कि ऐसा क्यों लग रहा है। और साथ ही ब्राजील कॉमिक कॉन में ही Transformers Rise of the Beast और Indiana Jones Dial of the Destiny का भी ट्रेलर रिलीज कर दिया गया। तो एक तरह से ये वीक काफी पैक्ड था कंटेंट से हमारे लिए। अब बात करते हैं Deadpool 3 की, जहां इस वीक miss minutes के फैन अकाउंट से रेयान रेनॉल्ड्स को ट्वीट किया गया हे there Deadpool, और उस पे रेयान रेनॉल्ड्स ने रिस्पॉन्ड किया उस पर रिस्पॉन्ड किया, जिसके बाद से रूमर्स आने लगे कि इससे ये टीज किया जा रहा है कि Deadpool 3 में tva इन्वॉल्व होगा। tva की बात हो रही है तो बात कर लेते हैं loki season 2 की, जहां केटीजी को कास्ट किया गया है, जिनको आप लोगों ने गेम ऑफ थ्रोन्स में देखा होगा, बट ये अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है कि ये कौन सा रोल करेंगे, बट ये कंफर्म कर दिया गया है कि ये विलन का रोल प्ले कर रहे हैं। अब ये सेकेंडरी विलन होंगे कि मेन विलन ये नहीं पता, बट ये विलन साइड होंगे। अब क्योंकि kang ऑलरेडी विलन है loki season 2 का, तो ये गेस करना मुश्किल है कि ये कौन से कैरेक्टर को प्ले कर रही है। हो सकता है कि ये एक वेरिएंट हो kang की, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये सिल्वी के जैसी एक फीमेल वर्जन हो लोकी की, लेकिन थोड़ी ओल्ड वाली, जैसा कि हमारा क्लासिक लोकी था सीजन 1 के अंदर। अब बात करें डीसी की क्या खबर आई है ब्राजील कॉमिक कॉन से, तो वहां पे ये रिवील कर दिया गया है कि blue beatle का लोगो कैसा होने वाला है, साथ ही साथ उसकी रिलीज डेट भी बता दी गई है जो कि 18 अगस्त है। मैं पर्सनली जोलो मारिडोआना का बहुत बड़ा फैन हूं फ्रॉम कोबरा काई, तो मैं काफी इंटरेस्टेड हूं इस मूवी के लिए। इवन इस मूवी के बिहाइंड the scene के जो फोटोज देखने को मिले थे जिसमें इसके सूट को दिखाया गया था, वो मुझे काफी अच्छा लगा था। और आयरनिकली ये blue beatle का सूट ज्यादा याद दिलाता था मुझे आयरन मैन की then iron heart का सूट जो कि हमें वकांडा फॉरएवर में देखने को मिला। रिसेंटली केविन फाइगी को एक क्यूएनए में एक फैन ने ये पूछा था कि म्यूटेंट्स एमसीयू में कब तक आ जाएंगे, जिसके जवाब में केविन ने बताया कि म्यूटेंट्स धीरे धीरे करके इंट्रोड्यूस हो रहे हैं एमसीयू में with Namor and Miss Marvel, and ऐसे ही करके कुछ सालों में सारे एक्समैन के कैरेक्टर्स हमें बड़े पर्दे में देखने को मिलेंगे। जिसका मतलब तो मैं यही निकालूंगा कि फेज 6 से पहले तो हमें म्यूटेंट्स एमसीयू के अंदर फुल्ली देखने को नहीं मिलने वाले। अब बात करते हैं अगली खबर की, जो कि ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर से आ रही है, जहां हमें पता चला है कि मूवी का जो पहले ड्राफ्ट था उसमें शूरी एंड नेमोर का एक रोमांटिक एंगल होने वाला था, बट उन्होंने उसे कट कर दिया। और ये काफी सेंस भी बनाता है क्योंकि इसके अंश आप मूवी के अंदर अभी भी सेंस कर सकते हो। जहां आपने ध्यान दिया हो तो नेमोर ने पहले मीटिंग के अंदर ही शूरी को अपनी मां की आखिरी निशानी दे दी थी एज अ गिफ्ट। तो इस रोमांटिक प्लॉट के रेमिनेंट्स आप फाइनल मूवी के अंदर भी देख सकते हो, तो इस बात में सच्चाई तो है। आगे बात करें सोनी के अक्रॉस द स्पाइडर वर्स के, तो बॉस इसके कुछ स्टिल सामने आए हैं जिससे ये टीज होता है कि हमें ट्रेलर बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। और वीडियो एडिट करने के दौरान ही ये खबर आई है कि ट्रेलर 13 अगस्त को आएगी, जिसके लिए मैं तो काफी एक्साइटेड हूं क्योंकि उम्मीद है कि स्पाइडरमैन इंडिया हमें इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा, प्लस और भी स्पाइडरमैन के वेरिएंट्स भी हमें दिखेंगे। आधे हवाई से पिटने के बाद से एक बार फिर से एक नए लोगों के साथ फ्लैश की मूवी चर्चे में आ गई है और इस मूवी की रिलीज डेट अब जून 2023 कर दी गई है। इस मूवी की रिलीज डेट इतनी बार चेंज हो गई है कि अब इसके किसी भी अनाउंसमेंट को सीरियसली लेना मुश्किल ही लगता है। ये मूवी अनाउंस हुई थी 2017 में और उस ईयर से अब तक हमने एक पूरी स्पाइडरमैन की ट्रायोलॉजी देख ली, बट फ्लैश की मूवी अभी तक रिलीज नहीं हुई। अब तो मैं सिर्फ यही चाहूंगा कि ये मूवी जल्द से जल्द रिलीज हो जाए और इससे रिलेटेड जितने भी कंट्रोवर्सीज है वो खत्म हो जाए। अब कंट्रोवर्सी से याद आया कि shazam 2 जो कि डीसी की पहली ऐसी मूवी होने वाली है जिसके अंदर विलन कॉमिक से अडेप्ट नहीं किए जाएंगे, मतलब कि उसमें जो विलन है वो बिल्कुल ही ओरिजिनल कैरेक्टर है। इस मूवी के विलन्स डॉटर ऑफ एटलस है जो कि कॉमिक्स में एग्जिस्ट नहीं करती। अब ऐसा नहीं है कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि डीसी मूवी में विलन कॉमिक्स से नहीं लिया गया है, असल में डीसीयू में यह पहली बार हो रहा है। बात करें डीसी मूवी की तो इससे पहले सुपरमैन 4 में न्यूक्लियर मैन, स्टील मैन नथैनियल और कैट वुमेन में लॉरेल ओरिजिनल कैरेक्टर्स थे जो कि मूवी के लिए बनाए गए थे। वैसे ये सभी मूवी जिनमें ओरिजिनल विलन्स थे वो फ्लॉप गई थी, तो यहां से आप ये ना कंक्लूड कर दे कि सिर्फ विलन्स के वजह से ये मूवी पिटी थी। असल में इस मूवी का प्लॉट भी कुछ खास नहीं था और उसका रिप्रेजेंटेशन तो उससे भी गया गुजरा था। एंड मुझे डायरेक्टर डेविड एस सैंडबर्ग पर भरोसा है कि वो इस मूवी में विलन को कंपेलिंग बनाए होंगे, जिसके वजह से जो ओरिजिनल विलन की मूवी पीटने का ट्रैक रिकॉर्ड डीसी का रहा है वो टूट जाएगा। अब आगे की जो न्यूज है वो सुन के मुझे काफी ज्यादा खुशी हुई थी एंड I hope आपको भी खुशी हो, क्योंकि डायरेक्टर एस एस राजमौली को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है New York film critics circle award में आर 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 के लिए, और ये अवार्ड उनकी ऑस्कर्स में एंट्री करा सकता है। एंड अगर ऑस्कर्स में इसकी एंट्री इधर से हो जाती है तो ये करारा तमाशा होगा उन लोगों के लिए जिन्होंने आर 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 को ऑस्कर्स के लिए नहीं भेजा था। अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं एक काफी सीरियस मैटर पर, जहां एक्टर मोहन कपूर, जिन्होंने आवाज दी है डॉक्टर स्ट्रेंज को काफी सारी मूवीज के अंदर हिंदी में और रिसेंटली मिस मार्वल में कमाला खान के डैड भी बने थे, उनके ऊपर एलिगेशंस लगे हैं कि उन्होंने एक अंडर एज लड़की को डी पिक भेजा था, जिस पर अभी तक तो मोहन कपूर ने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया है। अब अगर वो सही में कल्प्रिट है तो उन्हें तो सजा मिलनी ही चाहिए, लेकिन अगर वो नहीं है तो जिसके वजह से इतना बखेड़ा हुआ है उसके भी सजा मिलनी ही चाहिए। अब बात करते हैं आज की लास्ट न्यूज की, तो बॉस लेजेंडरी पिक्चर्स के पास Godzilla के राइट्स हैं और उन्होंने ही साथ में को प्रोड्यूस किया था ड्यून को। वार्नर ब्रॉस के साथ इनकी डील एक्सपायर होने के वजह से अब इन लोगों ने डील कर लिया है सोनी के साथ, लेकिन इसका ये मतलब ये नहीं हुआ कि मॉन्स्टर वर्स की मूवीज अब नहीं आएंगे। उनके राइट्स अभी भी दोनों शेयर करते हैं, बट लेजेंडरी का इन्वॉल्वमेंट इसमें नहीं होगा in making of MonsterVerse. हो सकता है कि मॉन्स्टरवर्स के बाहर हमें Godzilla की एक नई मूवी या सीरीज देखने को मिले। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको इस वीडियो से कोई ना कोई नई इंफॉर्मेशन मिली हो। अगर ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप ऐसे वीडियोस मिस ना करें। Thank you for watching this video.